Hello and welcome to VYSH IAS, my name is Ishi and इस वीडियो से हम एक और नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं। टू बी मोर प्रिसाइज अगर मैं कहूँ तो ये एक और न्यू चैप्टर नहीं है, ये हमारे क्ला-, क्लास सिक्स की NCERT का लास्ट वाला चैप्टर है। ओके, um, सो गाइज यहाँ पे हम लोग, uh, क्लास सिक्स की NCERT हम लोग ख़त्म करने वाले हैं। I hope आपने एंजॉय करके पढ़ा होगा। तो, uh, लेट्स गेट स्टार्टेड। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि जो भी एस्पिरेंट सीरियस होकर के UPSC की प्रिपरेशन करना चाहते हैं वो यहाँ पे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमारे वाइस सर को कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, बहुत बहुत एक लिमिट से ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होगा, कुछ करना है नहीं, नंबर को कॉपी पेस्ट करो और जाके उनको व्हाट्सएप पे मैसेज कर दो। Okay, um, and one more information for today कि I am suffering from extreme cough and cold and high fever, so please kindly cooperate. अगर मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आप लोग को मेरी आवाज़ समझ में आए। ओके, सो चैप्टर 11 का नाम है buildings paintings and book. Okay, अ, इस वाले चैप्टर में पर्टिकुलरली अगर जो हम लोगों ने पहला वाला चैप्टर देखा था ना, चैप्टर नंबर 10, उसमें हमारी एंशिएंट इंडिया ख़त्म हो गई थी। ठीक है, तो उसके बाद में जब चैप्टर 11 हमारा शुरू होता है तो वो एंशिएंट इंडिया में जितने भी केव आर्किटेक्चर, पेंटिंग्स, बुक्स, क्या-क्या चीज़ें एग्जिस्टेंस में थी उस टाइम पे, ये हमको ये चैप्टर उस बारे में बताता है। अ, अ, अगर आप ध्यान देंगे तो हमने पहले गुप्ता एज के बारे में पढ़ा और, अ, अच्छा आज भी कनेक्ट करवाना है, यस। अ, सबसे पहले हम लोगों ने स्टोन एज को पढ़ा, उसके बाद I V C and then Vedic and later Vedic period, उसके कंटेम्प्रेरी में मेगालिथ एज हमने पढ़ा, फिर जनपद्स, महाजनपद्स, उसके बाद मौर्यन एम्पायर, मौर्यन एम्पायर का उसके बाद हम लोगों ने डिक्लाइन पढ़ा एंड मौर्यन एम्पायर के डिक्लाइन के बाद हम लोगों ने गुप्तास को देखा था। मीन्स जब डिक्लाइन कैसे होता है तो कितने सारे किंगडम्स उभर के आते हैं, पॉलिटिकल डिसइंटीग्रेशन हो जाता है वहाँ पे, और उसके बाद गुप्तास कैसे न्यू एम्पायर बनाते हैं, हमने ये सब देखा। तो हमने लास्ट वाले चैप्टर में, अ, काफ़ी कुछ हम लोगों ने गुप्तास के बारे में देखा था। ओके, तो बेसिकली ये वाला जो चैप्टर है ना वो पूरे एंशिएंट इंडिया में, अ, जो बुक्स थे, लिटरेचर थी, बिल्डिंग्स थी, पेंटिंग्स थी, वो कैसे कैसे आए, हमें ये चैप्टर यही जानकारी देता है। तो यहाँ पे भी पर्टिकुलरली ना गुप्ता एज में काफ़ी कुछ डेवलपमेंट हुई थी, अ, केव आर्किटेक्चर वगैरह की, तो हम लोग वो देखेंगे। ठीक है, अ, पिछले वाले, अच्छा एक और चीज़ मैं बता दूँ कि ये जो चैप्टर है ना, अ, इसको मैंने ज़्यादा पी पी टीज़ में, अ, इस पी पी टी में ना मैंने ज़्यादा कुछ मेंशन नहीं किया है, वो इसलिए क्योंकि अगर, अ, मतलब अगर मैं पूरा लाइन बाय लाइन लिखूँ ना तो कोई ना कोई लाइन मिस हो ही जाएगी। मीन्स बहुत ही, अम, आप कह सकते हो कि आपके NCERT में 3-4 पेज का दिया हुआ है, बट इसको अगर आप एनालाइज करके पढ़ोगे ना तो, अ, मतलब वो 3-4 चैप्टर नहीं, वो कम से कम हो जाएगा आपके, अ, 3-4 पेज नहीं, वो कम से कम आपको हो जाएगा दस दस पेज हो जाएगा if, uh, you are going through chronological manner, जो कि हम, अ, जा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे या मैंने हेडलाइंस वगैरह पुट करी है और, अ, आपको मैं एक स्टोरी के फॉर्म में समझाने की कोशिश करूँगी, तो प्लीज़ थोड़ा सा कोऑपरेट कर लेना and sorry for my bad voice. तो हमने पिछले वाले चैप्टर में पढ़ा था post Gupta and post Gupta age. तो जनरली जो पोस्ट गुप्ता एज होता है ना, उसमें बहुत सारे स्ट्रक्चरल चेंजेस होते हैं। ओके मैं हमने पिछले वाले चैप्टर में ये भी पढ़ा था कि जो हर्ष है, चालुक्य है और पल्लव डायनेस्टी है, हर्ष नॉट वो खुशी वाला नहीं, हाँ उनके नाम का मतलब वो खुशी ही होता था, बट हर्षवर्धन उनका फुल नेम था। एंड उसके बाद चालुक्य डायनेस्टी भी हमने देखा था एंड पल्लव डायनेस्टी भी देखा था। हमने देखा था कि हर्षवर्धन की कैपिटल कहाँ हुआ करती थी, Kannauj. Okay, was a very strategic place अगर आप देखने की कोशिश करो तो। चालुक्य का ऐहोल या फिर एहोल आप कह सकते हो, और पल्लव का महाबलीपुरम तो था नहीं, मतलब ऐसा नहीं कि महाबलीपुरम एग्जिस्ट में ही नहीं था, एग्जिस्टेंस में ही नहीं था, था बट वो इनके कैपिटल से ज़्यादा इनके लिए इंपॉर्टेंट था। आप देखोगे इनका कैपिटल था किसका, पल्लव डायनेस्टी वाले जो थे उनका कैपिटल था कांची, एंड इनके लिए महाबलीपुरम बहुत ही ज़्यादा you know एक सिग्निफिकेंस है उसका, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। हम इसके बारे में आगे बात करेंगे। हमने बताने की कोशिश करी थी कि जो गुप्ता एज है और पोस्ट गुप्ता एज है, इसमें बहुत सारे फॉरेनर्स भी आते हैं। जुआन जैंग जैसे लोग आते हैं। जुआन जैंग कब आता है? हर्षवर्धन के टाइम पीरियड पे आता है। फाजियान जैसे लोग आते हैं, वो कब आते हैं? वो गुप्ता एज के टाइम पीरियड में आते हैं। और आप देखोगे कि जो ये फाजियान होता है ना, वो आके हमारी नालंदा यूनिवर्सिटी के बारे में काफ़ी कुछ बता के गया है। तो, तो जो ये लोग भी आते थे ना, ये लोग भी अपनी बुक्स में कुछ ना कुछ मेंशन किया करते थे लोग। और जो आर्किटेक्चर्स है, टेम्पल्स बनना ना, ये सब शुरू हो गया था। और स्तूप्स वगैरह कैसे बना, हम लोग ये भी देखेंगे। ओके, सो अच्छा एक और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं बता दूँ, जो चैप्टर नंबर हमने जो स्टार्ट किया था ना, एक क्रोनोलॉजी में पढ़ना आप लोग, ठीक है। बाकी जो सारे चैप्टर्स हैं वो क्रोनोलॉजिकल मैनर में ही है, सिवाय इसके, ऐसा नहीं ये ये क्रोनोलॉजिकल मैनर में नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, बट एक ये पूरे एंशिएंट इंडिया का केव एंड आर्किटेक्चर बताएगा। सो स्टार्ट करते हैं। जो गुप्ता एज था ना, उसमें आयरन पिलर की बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। जैसा कि मैंने यहाँ पे लिखा इंपॉर्टेंस ऑफ आयरन पिलर। उस टाइम पे गुप्ता एज में सोशियो कल्चरल चेंजेस बहुत ज़्यादा हो रहे थे, तो जो गुप्ता एज था वहाँ पे आयरन पिलर्स की काफ़ी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है। और अ, मैंने आपको बताने की कोशिश करी थी कि गुप्ता एज के जो रूलर्स रहे वो कौन-कौन थे। मैंने एक, एक क्रोनोलॉजिकल मैनर में, मैं, में मैंने बताया था। पहले श्रीगुप्त थे, फिर घटोत्कच, फिर Chandragupta one, and then Samudragupta, Chandragupta two, फिर उसके बाद कुमारगुप्त एंड उसके बाद स्कंदगुप्त, उसके बाद में उनका डिक्लाइन शुरू हो जाता है। ओके, आप देखोगे कि जो पॉलिटिकल पावर है ना, वो चंद्रगुप्त वन के टाइम पीरियड से आएगी एंड चंद्रगुप्त टू तक, मतलब ऐसा नहीं कि इन्हीं तक रहेगी, आगे भी रहती है, बट चंद्रगुप्त वन एंड टू के टाइम पीरियड में जो पॉलिटिकल पावर थी वो काफ़ी you know you can say you can say peak पे थी, ठीक है। अच्छा, बात करते हैं आयरन पिलर के बारे में। अगर आप लोग दिल्ली गए होंगे, ऑब्वियसली बात है गए होंगे यार, यूपीएससी एस्पिरेंट हो तो आप लोग अगर, अगर दिल्ली गए होंगे ना, तो वहाँ पे एक आयरन पिलर है, आपके बुक में वो फोटो दी गई है, वहाँ पे एक आयरन पिलर है। आप देखोगे ना कि वो आयरन पिलर कहाँ पे है, मेहरौली करके एक जगह है, वहाँ पे वो आयरन पिलर है। एंड आप देखोगे कि वो कुतुब मीनार के अंदर आया है। ओके, और जो आयरन पिलर है ना, लोग कहते हैं कि वो गुप्ता पीरियड से बिलोंग करता है। इसका कहने का क्या मतलब है? अच्छा, वो आयरन पिलर ना कभी ऑक्सीडाइज नहीं हुआ, मतलब आज तक नहीं हुआ। अब वो, मतलब उस टाइम पे आप ये समझो कि उस गुप्ता पीरियड के लोगों को वो बहुत ही अवेयर थे about the use of metal, क्योंकि अभी तक जो वो आयरन पिलर है उस पर रस्ट नहीं लगा है। ओके, I hope आपको समझ में आ रहा होगा यार।
अच्छा, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है इस आयरन पिलर की? क्योंकि इस पे इंस्क्रिप्शन मिले हैं। मैंने बताया था इंस्क्रिप्शन क्या होते हैं। वीडियोस के नीचे कमेंट करने का ये मतलब नहीं होता कि आप बस तारीफ करके चले जाओ, जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसका जवाब दे दो ताकि हमें लगे कि that you are studying, you are working hard for your future, ठीक है, विथ स्मार्टनेस। उसके बाद ये जो पिलर था ना उस पर इंस्क्रिप्शन मिले हैं और वो काफ़ी you can say वो काफ़ी हाईली स्किल्ड इंस्क्रिप्शन मिले हैं। And at the same period of time you will see कि ये जो इंस्क्रिप्शन मिला ना उसमें बहुत लोगों को कंफ्यूजन होता है कि ये, हाँ ये था तो गुप्ता एज के पीरियड के टाइम पे, टाइम के दौरान का ही, बट उसमें लोगों को कंफ्यूजन होता है कि जो ये जो इंस्क्रिप्शन इंस्क्राइब करवाया है वो किसने करवाया है। दो लोगों का नाम आता है, Chandragupta one and Chandragupta two, belonging to Gupta dynasty, मैंने बता रखा है। ओके, तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये जो इंस्क्रिप्शन है वो चंद्रगुप्त वन ने करवाया होगा। खैर अभी इसके बारे में क्लैरिटी नहीं मिल पाई है। इसका वेट था तीन टन, हाइट थी इसकी इक्कीस फीट। और ये, ये आप देखोगे ये, अ, मतलब एक अलग ही शेप में था ये वाला पिलर। ये ट्रैपेजोरियल शेप का था। कहने का ये मतलब है कि जो उसका बेस था ना, बेस नीचे वाला वो ब्रॉड था, ऊपर जाते जाते वो टैपरिंग हो गया, कहने का मतलब कि वो पतला हो गया। एंड इससे हमें ये पता चलता है कि जो साइंटिफिक चीज़ें थी ना, साइंटिफिक जो चीज़ें थी इंक्लूडिंग मेटलर्जी वगैरह, इन सब गुप्ता पीरियड के लोगों को काफ़ी अच्छी खासी नॉलेज थी मेटलर्जी वगैरह के बारे में। एंड इससे हमको ये भी पता चलता है कि जो गुप्ता पीरियड के जितने भी लोग थे, रूलर्स रहे होंगे, they were aware about aesthetic beauty belonging to this age, ठीक है। तो अच्छा एक और चीज़ है यहाँ पे कि जो ये आप थोड़ा सा एनालाइज करने की कोशिश करो, क्योंकि गुप्ता पीरियड के बारे में हमने पिछले वाले क्लास में पढ़ा है। अब ये आयरन मिलता कहाँ है? Present day Bihar and Jharkhand वाले एरिया से ये एट that time iron मिलता था, ठीक है। अब ये कुतुब मीनार कहाँ है? दिल्ली में, मैंने अभी बताया। तो थोड़ा सा दिमाग को चलाओ और ये समझने की कोशिश करो, उसको एनालाइज करने की कोशिश करो कि जो लोग थे एट that time कोई जेसीबी वगैरह नहीं हुआ करती थी और ना ही कोई ट्रैक्टर वगैरह हुआ करते थे, तो एट that time वो लोग लेके कैसे जाते होंगे? If you want to clear UPSC तो फिर ऐसी थोड़ी सी क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप करनी पड़ेगी यार वो लेके कैसे जाते थे, ठीक है। तो इसीलिए कह रहे हैं सर को कॉन्टैक्ट कर लो, वाइस सर को। एंड वो मैटर नहीं करता कि दस साल से प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर बीस साल से या फिर जस्ट अभी स्टार्ट किया है, वो सबके लिए है, जाके कॉन्टैक्ट कर लो। एंड then उसके बाद मैं इससे हमें ये पता चलता है कि कुछ you can say kind of technological development जो थी ना, वो साइंस के तरफ से जो कुछ टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट थी, एडवांसमेंट थी, वो साइंस में हो चुकी थी। क्लियर? उसके बाद आ जाते हैं building in buildings in bricks and stone. मतलब कहने का ये मतलब है ना कि इसमें स्तूप बनने की शुरुआत हो गई थी। अब ये क्या हुआ, कैसे हुआ, uh, उसको जानते हैं। जब गौतम बुद्धा का जब टाइम पीरियड चल रहा था, तो जब उनकी डेथ हो जाती है, व्हेन जब वो मतलब अपने लास्ट टाइम पे आ जाते हैं, तो जो उनके डिसाइपल्स होते हैं वो उनके पास जाते हैं, कहते हैं कि हम आपको याद, मतलब हम आपको, हम आपको कैसे याद करेंगे। तो एक होता है ना कि उनके डिसाइपल्स थे तो उनके मन में उनके लिए रिस्पेक्ट थी कि वो अब वो भगवान तो है नहीं, ठीक है। तो उन लोगों ने पूछा कि आ, हम आपको कैसे याद करेंगे। ओके, तो उन्होंने गौतम बुद्ध ने रिप्लाई किया कि do one thing, जो उनकी जो अस्थियाँ हैं ना, जब वो उनकी जब डेथ हो जाएगी तो उनकी जो अस्थियाँ हैं वो डब्बे के अंदर पैक करके एक माउंड बना दीजिए। Do you understand what is mound? Mound कहने का ये मतलब होता है कुछ ऐसा वाला स्ट्रक्चर होता है। देखो आ, वो बोले कि ऐसे डब्बे में पैक करके आ, जो भी है इनके जो तो तीत हुआ करते हैं, इनकी जो जो बोन्स हुआ करती थी, जो भी है, ये सारी चीज़ें माउंट बना दीजिए। माउंट कहने का मतलब एक ऐसा कुछ स्ट्रक्चर होता है, आपको बहुत ज़्यादा जगह देखने को मिल जाएगी, ठीक है। एक ऐसे माउंट बना दीजिए आप, और फिर अगर आपको मुझे याद करना हो तो आप उसकी परिक्रमा you can say वो जो गोल गोल घूमते हैं ना, वो आपको करना पड़ेगा। तो उनकी डेथ हो जाती है फोर एटी थ्री बी सी में, एंड जो उसके बाद जब उनकी डेथ होती है तो जो स्तूप्स होते हैं ना वो बहुत ही बड़ी मात्रा में बनने लग जाते हैं। बड़ी मात्रा इन द सेंस कि बहुत ही ज़्यादा उसमें स्ट्रक्चरल चेंज होती है, डिफरेंट काइंड ऑफ स्तूप बनने लगते हैं आप देखोगे। अब ऐसा स्तूप आपको कहाँ देखने को मिलेगा? You know स्तूप के साथ साथ केव्स भी बनने शुरू हो गए थे। अ, तो आपको कहाँ देखने को मिलेगा? अमरावती। अमरावती का इंपॉर्टेंस मैंने पहले भी पिछले वाले चैप्टर में मैंने बताया था, पिछले एल्स you can say उसके पहले वाले चैप्टर में तो मैंने बताया था कि जो सातवाहन जो डायनेस्टी थी ना, सातवाहना जो डायनेस्टी थी, उनके जो रूलर थे गौतमी पुत्र श्री सातकर्णी और you can say Gautami पुत्र सातकर्णी, ये उनके टाइम पीरियड में जो अमरावती है उसका उसका काफ़ी इंपॉर्टेंस रहता था। एंड उन्होंने जो ये जो ये सातवाहनास डायनेस्टी है ना, उन्होंने इधर काफ़ी ज़्यादा स्तूप बनवाए हैं। तो अगर कभी prelims में आ गया कि अमरावती में किसने स्तूप बिल्ड किया, तो सातवाहना डायनेस्टी के जो रूलर्स रहे थे वो specially Gautami Putra Satakarni. And you will see जो केव्स वगैरह है ना वो भी आ, मिलते रहते हैं। Caves in the sense Ajanta, Ajanta के बारे में आपको पता होगा, अजंता एंड एलोरा की गुफाएं। तो मैं यहाँ पे अजंता के बारे में बात कर रही हूँ। अमरावती में क्या था कि जो डेकोरेशन हुआ करता था ना वो बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट काइंड्स का हुआ करता था। अभी जब इतनी सी, इतनी सारी डेवलपमेंट हो रही है तो कुछ तो अलग होगा ही ना। उसके बाद में आ, ये सारी चीज़ें हो रही थी कब? गुप्ता पीरियड के टाइम पे। एंड गुप्ता पीरियड के में हमने बताया था कि भक्ति का भी डेवलपमेंट हो गया था, तो भक्ति मतलब टेम्पल्स बनने की शुरुआत हो गई थी। तो एट दिस टाइम मतलब अभी तक के समय में बहुत ही अलग अलग देवी देवताओं के टेंपल उन, उनके अपने अपने श्रद्धा अनुसार वो लोग बनाते थे, लाइक दुर्गा की, विष्णु की, लॉर्ड शिवा की। हमने पिछले के पिछले चैप्टर में शायद या फिर पिछले में ही हमने देखा था कि लॉर्ड शिवा का एक बहुत ही बड़ा भक्त था अप्पार इन तमिलनाडु शायद, तो उसके हम लोगों ने वो सब देखा था। तो अच्छा, डिफरेंस क्या था? टेम्पल्स तो पहले भी बनती थी, अभी भी टेम्पल्स बनती हैं। सो इसमें डिफरेंस क्या था? अभी इसमें डिफरेंस ये था ना कि जो भी गॉड्स एंड गॉडेसेस हुआ करते थे उनको टेंपल के अंदर रखा जाता था। एंड जो आज के आज के टाइम का जो टेंपल है ना कुछ इस तरीके का होता है, ऐसा कुछ, मेरी ड्राइंग अच्छी नहीं है, देखो कुछ ऐसा होता था। तो आप देखो ये टावर लाइक स्ट्रक्चर है, यहाँ पे कुछ यहाँ पे देवी देवता रखी जाती थी, यहाँ पे जब लोग बैठते थे तो उसको ये लोग मंडप कहते थे। Let me clear this first.
एंड you will see जो आर्किटेक्चर है ना वो दो टाइप के हुआ करते थे। एक तो जो थे वो इमेजेस वाले इमेजेस बनने शुरू हो गए, गॉड्स एंड गॉडेसेस के, अब उनको टेंपल में रखना शुरू हो गया। तो ये सारी चीज़ें नॉर्थ डेक्कन एंड साउथ वाले रीजन में हुई। एंड दूसरा था स्तूप जो कि अमरावती में, and there is one one more place, एक बहवात करके एक जगह था, वहाँ पे uh, ये सब हुआ था। And of course the the most important one was Sanchi, अभी भी है, वॉज मैं क्यों बोल रही हूँ, अभी भी है। तो जो सांची और जो ये भवात कर, करके एक स्तूप हुआ करता है वो आज के टाइम पे एमपी में है। एंड अमरावती के बारे में मैंने अभी बताया। अभी नॉर्थ इंडिया की बात करते हैं तो वो लोग नॉर्थ इंडिया में एक टेंपल में जो था ना वो चेंजेस हुआ, लाइक उसके शेप में, उसके साइज़ में, वो टेंपल में जो चेंजेस हुए थे ना, मैं उसके बारे में थोड़ा सा मैं आप लोग को बता देती हूँ। यूपी के अंदर एक जगह है भीतर गांव करके, उसमें जो टेंपल बना है वहाँ की सिग्निफिकेंस ये है कि वहाँ पे बेक्ड ब्रिक्स यूज़ हुई हैं। एंड उसके बाद से धीरे धीरे टेम्पल्स में भी डेवलपमेंट होने लगी। उसके बाद आप देखोगे कि मंडप किसको कहा जाता था कि तो जो आज के टाइम पीरियड में जब आप मंदिर जाते हो तो जहाँ पे जो लोग बैठा करते हैं ना, उस जगह को एट that time period में मंडप कहा जाता था। ओके, आपको टर्म्स ये सब याद करने पड़ेंगे। There there was one more term called गर्भगृह, उसमें जिसमें भगवान जी को रखा जाता था तो उसको गर्भगृह कहा जाता था। Okay, and tower like structure मैंने अभी कुछ इधर मैंने बताया था, ये टावर लाइक स्ट्रक्चर ऐसा होता था। ये ये आपको समझ लो मंदिर है, यहाँ पे गॉड्स एंड गॉडेसेस हैं वो रखे गए हैं, इधर सारे लोग बैठे हैं आपके, ठीक है। तो ये आपका जो टावर लाइक स्ट्रक्चर था ना उसको शिखर कहा जाता था, शिखर। एंड इसको जो ये था ना उसको मंडप कहा जाता था। एंड जो ये था ना जहाँ पे गॉड एंड गॉडेसेस को रखा जाता था उसको गर्भगृह कहा जाता था। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। जो आज के टाइम पीरियड के आप देखोगे कि मंदिर भी वैसे ही बनती है आज। तो उस शिखर के टाइम पीरियड में ना तो बहुत लोग उसको शिखर आर्किटेक्चर के नाम से भी जानते हैं। और बहुत सारे टेम्पल्स या ऑफकोर्स मैंने मंडप के बारे में मैंने बताया। उसके बाद में डिफरेंट काइंड्स ऑफ टेम्पल जो था वो फॉर्म होना शुरू हो गए। अब आ जाते हैं अपने साउथ की तरफ में। एक सेकेंड, यस अभी नहीं है। तो आ जाते हैं अपने साउथ की तरफ में। साउथ में मैंने बताया था कि जो महाबलीपुरम एंड आप कमेंट में बताओ कि महाबलीपुरम का क्या सिग्निफिकेंस है। मैं चिल्ला चिल्ला के बता चुकी हूँ पिछले दो क्लासेस में शायद, और एल्स पिछले वाले क्लास में मैंने बताया था। एंड ऐहोल का जो इम्पोर्टेंस है वो काफ़ी था, क्योंकि जो यहाँ पे जो आर्किटेक्चर मिले थे ना वो स्टोन आर्किटेक्चर थे। क्यों यहाँ पे स्टोन आर्किटेक्चर मिले थे? क्योंकि जो लोकलाइज्ड वे में आप देखो ना तो ये लोकल में जो स्टोन्स थे वो अवेलेबल हो जाते थे इन लोगों को, that is why यहाँ पे स्टोन आर्किटेक्चर मिले हुए हैं। आप ऐहोल के बारे में देखोगे तो वो पुलकेशिन टू का जो कैपिटल था वो हुआ करता था ऐहोल, जिसने हर्षवर्धन की पिटाई कर दी थी, मीन्स उसको you know Narmada नदी के किनारे उसने हरा दिया था पुलकेशिन टू। एंड उनके टाइम पीरियड के ड्यूरिंग में ना वो बहुत सारे टेम्पल्स का निर्माण होता है जो कि अच्छा एक और चीज़ मैं आपको बताती हूँ, एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन सुनते जाओ।
नॉर्थ में जो टेंपल बने ना उनको नगर आर्किटेक्चर कहा गया। साउथ में जो टेंपल बने उनको you can say Dravid architecture कहा गया। तो जो ये ऐहोल में जो जो ये टेम्पल्स बने ना उसको you can say उसको you can say Vesara architecture कहा गया। तो ये जो वेसार आर्किटेक्चर था ना उसमें कुछ न्यू चीज़ें देखने को नहीं मिलेंगी। You will see ये uh, नगर का और uh, द्रविड़ का ये मिक्सचर ही होगा। uh, तो एक चीज़ है उस टाइम पे जो stone carrying stone has its own technique उस टाइम पे कोई जेसीबी वगैरह नहीं थी जिससे ना ही कोई ट्रैक्टर हुआ करता था एज अभी मैंने बताया थोड़ी देर पहले। सो, आप इससे एनालाइज कर सकते हो कि यहाँ पे मतलब ये लोग कैसे लेके आते होंगे टेम्पल्स कितने you know difficulties तो होती होगी यार एट that time पे। उसके बाद पल्लव डायनेस्टी के बारे में हमने बात किया महाबलीपुरम आपको अगर याद होगा तो अम, हमारे prime minister Narendra Modi and Xi Jinping इसी महाबलीपुरम टेंपल के पास ये लोग मिले थे अभी recently okay so you will see जो इम्पोर्टेंट टेम्पल्स है ना महाबलीपुरम में वो उस uh, उसको पल्लव्स ने बनवाए हैं। uh, इसका सिग्निफिकेंस क्या है? ये मोनोलिथिक टेम्पल्स हुआ करते थे। कहने का ये मतलब है कि एक ही पत्थर को काट करके ही बनाया गया था। एंड यहाँ पे आपको रथ टेंपल भी देखने देखने को मिल जाएँगे। एंड you will see जो डिवोटीज़ हुआ करते थे एट that time मैंने बताया था अभी कि कितने डिवोटीज़ की पूजा की जाती थी। Over a period of time devotees की जो नंबर्स है वो भी बढ़ जाते हैं। सबका सबकी अपनी अपनी श्रद्धा है you can say secular उस टाइम पे। तो आप देखोगे कि जो टेम्पल्स और स्तूप है ना उनमें जो बनते थे वो उससे हम हमको हम लोग को कार्विंग भी मिला था। कार्विंग इन द सेंस कि अगर जो राजा वाजा हुआ करते थे ना वो बोलते थे कि आप लोग इसको रिनोवेट कीजिए हम आपको पैसे देंगे। और तो उसमें कम हम लोग को कार्विंग भी मिला जातक कथा से जो जुड़ी हुई थी एक एग्जाम्पल है ये। एंड you will see कि जो भी लोग वो आर्किटेक्चर बनाते थे ना तो उसमें नीचे अपना नाम लिख दिया करते थे। तो अगर कभी आप दिल्ली के अंदर जाना या फिर कहीं पे भी जाना महाबलीपुरम एरिया के साइड में तो you will see कि उस टाइम पे कितने सारे वर्कर्स हुआ करते थे क्योंकि एक लोग के मान का ये है भी नहीं। ये गुप्ता और पोस्ट गुप्ता पीरियड के टाइम पे ना हमको पेंटिंग्स भी मिली। अब आ जाता है मेरे फेवरेट टॉपिक पे पेंटिंग्स पे। पेंटिंग्स में you will see Ajanta की पेंटिंग्स मिली है और ये मोनास्ट्री की तरह यूज़ होती थी लाइक जो बुद्धिस्ट मॉन्क्स थे वो यहाँ पे आके रहते थे। आप बुक्स की बात कर लो, हमें बुक्स के भी एविडेंसेस मिले हैं, बुक्स के एविडेंसेस हमें कहाँ से मिले हैं? तमिल का जो संगम एज था वहाँ से भी मिले, लिटरेचर का डेवलपमेंट हो गया था। एक आपका एपिक है बुक, जो बुक्स का जब डेवलपमेंट हुआ है ना लिटरेचर का, तो एक एपिक लिखा गया, it was known as and you will see ये जो ये जो आपका एपिक है ना तमिल तमिल एपिक सिलापड्डीकरम, इसमें क्या होता है कि एक पोएट है जिनका नाम है इलांगो, उन्होंने उन्होंने इसको कंपोज किया था। तो यहाँ पे एक मर्चेंट होता है जिसका नाम होता है कोवलान, वो जो पुहार में रहता है, सी पुहार का सिग्निफिकेंस कहाँ एक बार और ये आ चुका है पिछले वाले चैप्टर में शायद या फिर उसके पहले वाले। तो उनको क्या होता है, उनको ही he fell in love with उनकी जो कोटिशन होती है, जबकि वो मैरिड होते हैं उसके बाद भी he fell in love with her जिनका नाम होता है माधवी, और, और उनकी वाइफ का नाम होता है, मीन्स जो ये मर्चेंट है ना कोवलन, उनकी वाइफ का नाम होता है कन्नगी। उसके बाद भी ये इनको प्यार हो जाता है माधवी से, ठीक है। तो उसके बाद अब ये एट that time तो ये इलीगली हुआ करता था, तो उस टाइम पे ये लोग भाग जाते हैं वहाँ से मदुरई के अंदर। तो आप ज़रा एरियाज वगैरह याद रखना। तो जब ये लोग भाग जाते हैं मदुरई के अंदर तो जो ज्वेलर ऑफ पांड्या किंग होता है वो पकड़ता है, बोलता है कि आप लोगों को पनिशमेंट मिलेगी डेथ की। तो उसकी वाइफ जो होती है, जो मर्चेंट की, वो आती है, कहती है कि इनको पनिश करने का हक मेरा है, आपका नहीं है। तो आप देखोगे कि वहाँ पर कैसी कैसी लड़ाइयाँ भी हुआ करती थी रिगार्डिंग पनिशमेंट। उसके बाद एक और तमिल एपिक है जिसका नाम है Mani Mekalai. I am really sorry for my pronunciation. Mani Mekalai एक तमिल एपिक है जो uh, जिसको किसने लिखा है, सत्ताना ने, ने लिखा है। इसमें जो कोवलन और माधवी की जो बेटी होती है ना, उनके बारे में बताया गया है। एंड आपको जो मैंने कालिदास के बारे में, में बताया था पिछले वाले चैप्टर में, आपको ऐसे कुछ राइटर्स देखने को मिल जाएंगे जो कि संस्कृत में लिखा करते थे। एंड कालिदास के कुछ फेमस फेमस जो एपिक्स थे आपको वो भी मिल जाएंगे कंपोजिशन, ओके। उसके बाद में ना हमारे पुराण की भी डेवलपमेंट हो गई थी। मैंने जैसे बताया ना कि अबाउट जो गॉड्स एंड गॉडेसेस जब हो गए तो उनके बारे में लिखना भी तो बनता है ना कि ये इनको ऐसे लोग पूजते थे, इनको वगैरह वगैरह, उनके बारे में इनको कैसे पूजा जाता था। तो उस टाइम पे पुराण की डेवलपमेंट भी हो गई थी। आप देखोगे कि जो हमारे दो संस्कृत एपिक्स हैं, महाभारत और रामायण, उनकी भी यहाँ पे डेवलपमेंट हो गई थी। तो पुराण और महाभारत किसने लिखा है? ऋषि व्यास ने लिखा है। और महाभारत किसने कंपोज किया है? वाल्मीकि जी ने कंपोज किया है। अब कोई ऐसा बच्चा नहीं होगा जो पुराण का तो मुझे नहीं पता है कि किसको किसको पता है इसके बारे में कि नहीं, बट इतना जान लो कि जो एट that time पे जो गॉड एंड गॉडेसेस हुआ करती थी ना, उनको कैसे पूज पूजा जाता है एंड क्या क्या होता है, जो प्रोसेस हुआ करता था एट that time पे, वो सब पुराण में लिखी गई हैं। एंड अब मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा बच्चा होगा जिसको रामायण और महाभारत के बारे में नहीं पता होगा। दैट हस्तिनापुर वाला जो महाभारत था वो, एंड रामायण तो राम जी के बारे में सबको पता ही है। एंड एक और इम्पोर्टेंस था कि वैदिक पीरियड के टाइम पे हमने बताया था, जब हम लोग वो वाला चैप्टर पढ़ रहे थे वैदिक एज वाला, हमने ये बताने की कोशिश करी थी कि जो उस टाइम पे टेम्पल्स या फिर कुछ भी जो जो भी हुआ करते थे रिलीजियस टेक्स्ट बुक, वो पढ़ने की इजाज़त नहीं थी शूद्र को एंड वुमेंस को। तो यहाँ पे शूद्र शूद्र को एंड वुमेंस को भी यहाँ पे अलाउ किया गया कि आप लोग पढ़ सकती हो। तो वो लोग भी मंदिर वंदिर जाया करती थी, मंडप में बैठा करती थी। एंड you will see कि कितना सारा डेवलपमेंटल चेंज हो रहा है यहाँ पे एंड आगे बढ़ रहे हैं लोग इस टाइम के। और कुछ ऑर्डिनरी पीपल का भी स्टोरी हुआ करता था, जैसे कि मैंने बताया था जातक स्टोरी पिछले वाले चैप्टर में हम हम लोग पढ़ के आए हैं, ठीक है। एक स्टोरी दी गई है आपके बुक में, the story of monkey king. तो उसमें क्या होता है ना कि एक राजा होता है एंड वो ना बॉक्स में दी गई है, उतनी इंपॉर्टेंट है नहीं, बट मैं यहाँ पे तभी भी इन शॉर्ट में मैं आपको बता रही हूँ कि एक राजा होते हैं तो उनको जब आम लोग खिलाते हैं, आम लेके आते हैं उनके लिए, तो you will see कि उनको आम जो होते हैं मैंगोज़, वो बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा पसंद आते हैं। तो ये पूछते हैं कि ये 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 ऐसे वाले जो मैंगोज़ हैं वो कहाँ मिलते हैं? तो जो प्रजा रहता है वो कहते हैं कि किंग साहब, not king साहब, वो कहते हैं महाराजा जी यहाँ पे हिमालयाज़ के जो गंगा वाला जो रीजन है वहाँ पे जो on the bank of Ganga in the Himalayas वहाँ पे मिलते हैं, हिमालयाज़ पे मिलते हैं। तो वो कहते हैं कि ठीक है हम आ, मतलब उनकी जो डिमांड होती है कि उनको और भी फ्रूट्स खाने हैं, तो उनको ओवर पीरियड ऑफ टाइम उनको ये पता चलता है कि जो हिमालयाज़ के पास जो आम का पेड़ है उस पर एक बंदर बैठ के उनके आम खा रहा है। तो वो वो चाहता है ना कि या तो मैं उस बंदर को मार दूँ या फिर वो पेड़ ही कट कर दूँ। तो ऐसी ऐसी जो आ, कुछ अजीबो गरीब टाइप की उस टाइम पे स्टोरी मिल जाया करती होंगी। एंड you will see मेरा मोस्ट फेवरेट पार्ट जो है, आप देखोगे कि इंडिया में उस टाइम पे साइंस की डेवलपमेंट मतलब अच्छी खासी हो गई थी। आपको ज़ीरो की नॉलेज होगी, आपको आयुर्वेदा की नॉलेज होगी, आपको पेपर की नॉलेज होगी। पेपर तो मतलब आज के टाइम पे हमारे डेली लाइफ में सब हो चुका है, बट ये चाइना में इन्वेंट हुआ था about nineteen hundred years ago. और किसने किया था, एक साई लून या फिर काई लून, वो whatever you want to say, just say, कैसे कैसे नाम हुआ करते थे इन लोगों के। उसके बाद इन्होंने इन्वेंट किया था। एंड ज़ीरो किसने इन्वेंट किया था सभी को पता है, ज़रा कमेंट में बताना, देखते हैं कौन कौन किसके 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 पास बेसिक नॉलेज है। And you will see Ayurveda आज के भी टाइम पे ना बहुत ही ज़्यादा मतलब सिग्निफिकेंस में है। I personally recommend Ayurveda, क्योंकि जो आयुर्वेदिक चीज़ें होती हैं ना वो एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है तो ले लो। जो आयुर्वेदिक चीज़ें होती हैं ना वो भले आपको सूट करे ना करे, पहली बात तो सभी को सूट करती हैं, but you can say hundred percent में से अगर एक परसेंट लोगों को भी नहीं भी सूट करी ना तो उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होना है। लाइक आपने अंग्रेजी दवाइयाँ खा ली, साइड इफेक्ट हो गया, पता नहीं क्या क्या हो गया, फिर हज़ार डॉक्टर के पास घूमो। बट आयुर्वेदा मेरा बहुत ही बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है एंड मैं पर्सनली रिकमेंड करती हूँ कि इंडिया में जो जो भी सारी चीज़ें हैं, जितने भी डेवलपमेंट हुए हैं, स्पेशली आयुर्वेदा, वो मेरा most of the favourite part है। मुझे आयुर्वेदा बहुत पसंद है एंड मैं अपने डेली लाइफ में भी वो यूज़ करती हूँ। सो ये तो रही एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन। सो आप लोग को क्या करना है ना कि यहाँ पे जो ये बुक्स हैं आपके जो लास्ट चैप्टर है आपको पढ़ना है। यहाँ पे हमारा क्लास सिक्स की NCERT ख़त्म हो गई। और कमेंट करके बताओ जितना क्वेश्चन पूछा जा रहा है उतना नाइस वीडियो वगैरह वगैरह, ये सभी को पता है वीडियो नाइस ही होती है यार। तो कमेंट करना है, जो क्वेश्चन हमने पूछा है वो बताना है, ओके, ताकि हमें भी तो पता चले कौन कौन पढ़ रहा है। एंड ऑफकोर्स आप सर को कांटेक्ट कर सकते हो यहाँ पे यार, एक इतने फेमस टीचर, उनका नंबर मिल जा रहा है और क्या चाहिए स्टूडेंट को। बहुत लोग सोचते हैं कि काश किसी का नंबर मिल जाए गाइडेंस के लिए, अभी यहाँ पे नंबर मिल रहा है, सर खुद प्रोवाइड करवा रहे हैं, तो मतलब मौके का फ़ायदा उठाना चाहिए। Just go and contact him. So इसके साथ ही हमारा ये बुक ख़त्म हुआ क्लास सिक्स की NCERT का, और मिलते हैं क्लास सेवन की NCERT के साथ में, जो अब मेडिवल इंडिया की शुरुआत होगा। उसको हम लोग मेडिवल नहीं कहेंगे, उसको हम लोग अर्ली मेडिवल इंडिया कहेंगे, because early medieval India seven fifty AD से शुरू हो जाता है और फिर चोला, चेरा एंड पांड्याज वगैरह, ये जो किंग है ना, uh, um, ये राष्ट्रकूटास वगैरह आते हैं, गुर्जर प्रतिहारास वगैरह, ये सब लोग आते हैं। चोला, चेरा एंड पांड्या तो मैंने गलती से बोल दिया, वो तो इसी में आते हैं एंशिएंट में ही। सो कंटिन्यू करेंगे अपना क्लास सेवन की NCERT, तब तक के लिए till then bye bye, have a great day ahead.